दोस्तों नमस्कार। सत्ता भी क्या चीज होती है, जब ये फिसलती है तो फिसलती ही चली जाती है। उस सत्ता को बनाए रखने के लिए न जाने साम दाम दंड भेद क्या क्या कुछ किया जाता है, लेकिन उसकी एवज में जब ये फिसलना शुरू होती है तो फिर कुछ भी नहीं देखती है। और कमोबेश यही स्थिति मौजूदा राजनीतिक सत्ता की है, कहीं हो तो नहीं चली है। कल्पना कीजिए कि हजारों करोड़ रुपए उस छवि को बनाने के लिए गढ़ दिए गए इस देश के भीतर, जहाँ लगने लगे कि ये लार्जर देन लाइफ, इस देश के सारी विचारधारा, इस देश के कानून, इस देश के भीतर की हर वो परिस्थिति जो नीतियों के आश्रय और गवर्नेंस के आश्रय और शायद संविधान के तमाम पाए या तम, कहे पिलर्स की मद्देनजर एक शख्स सत्ता के साथ दिखाई दे, क्या कुछ नहीं किया गया। 2014 से लेकर 2022 तक तेईस हजार करोड़ रुपए जिस प्रचार में फूके गए, इस देश के अखबार हो, इस देश के टेलीविजन हो, इस देश में पब्लिकेशन डिवीजन हो, इस देश में तमाम जगहों पर जो लगने वाले होर्डिंग्स हो, इस देश के भीतर लगभग अढ़ाई सौ से ज्यादा योजनाओं का जो ऐलान किया गया और हर योजनाओं के साथ प्रचार और प्रोपेगेंडा कैसे जुड़ता चला गया, ये किसी से छुपी हुई चीज नहीं। लेकिन फिर वही बात, जब स्थितियाँ फिसलती है तो फिसलते चली जाती है और उस मौके पर सत्ता अक्सर अपने आप को फिसलन से रोकने के लिए सामने वाले को कटघरे में खड़ा करने से कतराती नहीं। कौन है इस देश के भीतर जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की छवि धूमिल कर रहा हो? कौन है इस देश के बाहर बैठा हुआ शख्स जो प्रधानमंत्री मोदी की छवि को धूमिल कर रहा हो? किसने ली है सुपारी और कहां से आ रहा है ये पैसा, कहां से आ रहे हैं ये विचार? शायद प्रधानमंत्री इस बात को कहना चाहते हैं। इस देश के तमाम विपक्षी राजनीतिक दलों ने जब जब सत्ता संभाली है वो करप्ट हो गई और करप्ट का आलम ये था कि आज उनसे जुड़े हर दस्तावेज जाँच एजेंसियों के पास है, हर किसी के फाइल तैनात है, वो तैयार है। तो फिर सुपारी कौन ले रहा है और कौन सरकार के छवि और प्रधानमंत्री की छवि को धूमिल कौन कर रहा है? हमें लगता है कि इस दौर में कि पहली बार 2014 के बाद 2024 जैसे जैसे निकट आ रहा है, सत्ता को ये महसूस होने लगा है कि इस देश की राजनीतिक जमी जिन वोटरों के आश्रय खड़ी थी, जिन विचारों के आश्रय खड़ी थी, जिस सोच के आश्रय खड़ी थी, वो संयोग से डगमगाने लगी। डगमगा इसलिए नहीं रही है कि विपक्ष बड़ा हो चला है, डगमगा इसलिए रही है कि नीतियों के लिए उम्र होती है, अगर उसे लागू न किया जाए और सिर्फ कहा जाए। हमें लगता है कि सरकार ने जितना खर्च किया प्रचार प्रसार और प्रोपेगेंडा पे किया, वह भी भारत के भीतर एक दस्तावेज अपने आप में इतना खर्च कभी नहीं हुआ। मनमोहन सिंह के काल में जितना खर्च हुआ, उससे दो गुने से ज़्यादा महज आठ वर्ष में खर्च हो गए। उसके बाद के दो वर्ष का आंकड़ा अभी तक सामने आया नहीं है। अटल बिहारी वाजपेयी, या फिर याद कीजिए जब इकोनॉमिक की रिफॉर्म से आप जोड़ना शुरू करें पीवी नरसिम्हा राव, इस देश के भीतर में उसके बाद बीपी सिंह को लीजिए, चंद्रशेखर को लीजिए, उस परिस्थिति में और आगे गुजराल को भी जोड़ दीजिए, देवगौड़ा को भी जोड़ दीजिए, और इस प्रक्रिया में आप अटल बिहारी वाजपेयी और मनमोहन सिंह और सभी को जोड़ डालिए। आपको जानकर हैरत होगी कि इस देश में जो प्रचार प्रसार के पर खर्च हुए, इन तमाम शासनकाल के वक्त प्रचार को भी आप मिला दीजिएगा तो भी इतना खर्च नहीं हुआ। तो यानी छवि गढ़ने के लिए जो खर्च किया गया वो मौजूदा वक्त में कमजोर क्यों पड़ गया? ये सवाल इसलिए महत्वपूर्ण हो चला है कि क्योंकि इसी दौर में लोकतंत्र के वो पाए आपको हो सकता है कि कमजोर दिखाई दे, हो सकता है कि आपको मजबूर दिखाई दे, यह भी हो सकता है कि जिसे निगरानी करने की वो सत्ता के लिए ढोल पीटते हुए नजर आने लगे। हमें लगता है कि आँखों के लिहाज से अगर समझिए अलग-अलग तरीके से जो खर्च अलग-अलग तरीके से जो खर्च पीएमओ का है, जो खर्च केंद्र सरकार का है, जो खर्च इस देश के अलग-अलग मंत्रालयों का है, जो खर्च अलग-अलग योजनाओं के तहत प्रधानमंत्री के चेहरे से इर्द गिर्द रचा बसा गया, अगर बीते आठ साठ आठ वर्ष के आंकड़े अगर जो मौजूद हैं सबको मिला दीजिएगा तो तेईस हजार करोड़ रुपए की रकम कोई छोटी नहीं होती। अलग-अलग मौके पर अलग-अलग आरटीआई के जरिए अलग-अलग सवाल जो पार्लियामेंट में उठाए गए उनके जरिए जो भी बातों का जिक्र किया गया उसमें जानकारी हमेशा टुकड़ों में दी गई। लेकिन 2014 के बाद से 2000 नरेंद्र मोदी द्वारा जो लिया गया हर निर्णय इस देश के भीतर एक पत्थर की लकीर की तरह उभर कर आया। अगर आप ध्यान दीजिए कि अलग-अलग वक्त में जो कितने करोड़ों रुपए खर्च किए जाते हैं, हमें लगता है कि आज अखबार और टेलीविजन यानी कि इलेक्ट्रॉनिक मीडिया इसे पहले नजर में पार्लियामेंट में जो कहा गया उससे अगर समझिए तो सीधे तौर पे सरकार ने माना हाँ हमने पैसा दिया। तो बरस आप गिनते चले जाइए 2014 से लेकर 2022 तक, हम आपको बताते हैं कि बरस दर बरस कितना खर्च सरकार ने सिर्फ पीएमओ के जरिए जो नजर आया वो पता 424 करोड़, 508 करोड़, चार सौ अड़सठ करोड़, 636 करोड़, चार सौ उनतीस करोड़, दो सौ पंचानवे करोड़, एक सौ संतानवे करोड़, एक सौ उनासी करोड़, एक सौ सत्ताईस करोड़। यह प्रिंट का केवल है। और इसके साथ टेलीविज़न को दिया गया विज्ञापन जो प्रधान, केवल प्रधानमंत्री की छवि को गढ़ रहा था, उसमें चार सौ तिहत्तर करोड़ 2014 में 2022 में 105 करोड़। इसके बीच के सफ़र में चलिए, चार सौ तिहत्तर करोड़, पाँच सौ इकतीस करोड़ 609 करोड़, चार सौ अड़सठ करोड़, पाँच सौ चौदह करोड़, तीन सौ सत्रह करोड़, एक सौ सड़सठ सड़सठ करोड़, एक सौ एक करोड़ और एक सौ एक एक सौ पाँच करोड़। अब इसके समानांतर आइए जिस छवि को गढ़ने के लिए इस देश की योजनाओं के साथ जोड़ा गया और बार बार प्रधानमंत्री जब ये आकर बताते रहे कि देश में नहीं, दुनिया भर में घूमते रहे, कोविड काल से ठीक पहले तक चले जाइए, उस पीरियड को याद कीजिए, प्रधानमंत्री कहाँ कहाँ कितनी सभाएँ कर रहे थे और प्रधानमंत्री की विदेश यात्राओं की फहरिस्त में मनमोहन सिंह के 10 साल भी छोटे पड़ गए 2019 तक ही। यानी पहले पाँच वर्ष में प्रधानमंत्री ने जितनी विदेश की यात्राएँ की उतनी मनमोहन सिंह 10 वर्षों में नहीं की। जितनी सभाएँ हुई, वो चाहे सिडनी हो, चाहे वो लंदन हो, चाहे वो न्यूयॉर्क हो, या किसी भी जगह पे आप जहन में जो आता है उस आप अपने साथ टिका लीजिए और कल्पना कर, करने की शुरुआत कीजिए कितना खर्च इस देश में भीतर में हुआ। उस आंकड़े को जोड़िएगा तो जो आपके सामने दस हजार करोड़ का एक दूसरा आंकड़ा निकल कर आता है। और योजनाओं के साथ जो देश के भीतर लगभग आठ हजार करोड़ रुपए का ये अलग आंकड़ा है। कुल मिलाइएगा तो ये तेईस, चौबीस, पच्चीस हजार करोड़ रुपए की परिस्थिति में लाकर खड़ा कर सकता है। अब सबसे बड़ा सवाल यह है कि ऐसे वक्त में भारत की राजनीति 2024 के चुनाव के दिशा में जा रही है, जहाँ पे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की जो अपनी छवि थी वही नीतियों के आश्रय, प्रचार पर किए गए खर्च के आश्रय, प्रोपगेंडा और पॉलिसीज के आश्रय और इन सब के बीच संघ के कैडर इस संघ में चाहे वो बीजेपी के राजनीतिक कैडर के तौर पर काम कर रही हो या फिर बीजेपी अपने तौर पे इस देश में जिन चीजों को बता रही हो निशाने पर विपक्ष को लेने की दिशा में आगे बढ़ी हो, उन सबसे हटकर अगर मौजूदा वक्त में बीते तीन चार महीनों के भीतर इस देश के भीतर क्या हुआ है, तो 2023 में क्या हुआ है, अडानी कांड हुआ। पहली दृष्टि में इस देश के भीतर इकोनॉमिक फंडिंग और कॉरपोरेट के साथ सत्ता की जो कलवैयां थी वो खुलकर सामने आई, लेकिन इकोनॉमिक ऑफेंस को लेकर सरकार ने खामोशी बरती। ये पहला हिस्सा। दूसरा हिस्सा राहुल कांड के जरिए नजर आया, जिसमें इस देश के भीतर बड़े-बड़े आरोपी पार्लियामेंट में बैठे हो, विधानसभा में बैठे हो, इस देश के कैबिनेट चला रहे हो, जो कानून बनाते हो, उनके ऊपर जो फहरिस्त थी उसके ठीक समानांतर एक मानहानि का मुकदमे में कांग्रेस के नेता राहुल गांधी को जेल तक देने की स्थिति और उसके साथ ही संसद से सदस्यता रद्द कर देने की स्थिति सरकारी बंगला खाली कराने तक की स्थिति निर्देश। ये मैसेज ये नहीं कि विपक्ष कितने पानी में है, मैसेज ये है कि इस देश के भीतर 2014 से लेकर जो सीढ़ी दर सीढ़ी प्रधानमंत्री के छवि को गढ़ी गई, क्या मौजूदा वक्त में वो धूमिल हो चली है? यानी जो भी बात कही जा रही है वो इस देश के भीतर इसलिए नहीं चल पाई क्योंकि कहा तो जाता था लेकिन इम्प्लीमेंट नहीं हो पा रहा था। क्या वाकई ऐसी स्थिति है? क्योंकि ध्यान दीजिए, इस देश के भीतर गांव को लेकर लगभग सत्रह योजनाओं का ऐलान और अठारहवीं योजना सांसद गांव को गोद ले और गोद लेने के बाद उस गांव की स्थिति को ठीक करें, परिणाम आपके शून्य नजर आएगा। इस देश के भीतर स्मार्ट सिटी शहरों को बनाने की प्रक्रिया, परिणाम लगभग वही सत्रह योजनाएं स्मार्ट सिटी और उसके इर्द गिर्द शहरों को लेकर, चाहे वो प्रदूषण का मामला हो, चाहे वो पानी का मामला हो, चाहे इंफ्रास्ट्रक्चर इंफ्रास्ट्रक्चर का मामला हो, चाहे जूनियर जिंदगी को सहूलियत देने की योजना हो, जो सत्रह अठारह ये सारी योजनाएं शून्य नजर आएगी। इसके भीतर जब आप घुसिएगा तो फिर अगला सवाल आएगा, जो पढ़ाई कर रहे थे उनकी तादाद देश छोड़ने वाले की क्यों बढ़ती गई? और स्थिति इतनी बढ़ गई कि एक बरस में आठ लाख से ज्यादा हायर एजुकेशन के लिए बच्चे देश छोड़कर चले गए। जबकि इसी दौर में न्यू एजुकेशन पॉलिसी आई, इसी दौर में एजुकेशन के इंफ्रास्ट्रक्चर को मजबूत करने की स्थितियां पनपी, बावजूद छोड़ के चले गए क्योंकि परिणाम शून्य था। रोजगार को लेकर स्थितियां कितनी नाजुक और कितनी कितनी तेजी से बदहाली की दिशा में चली गई। उसमें संयोग से जो टॉप मोस्ट राज्य है, मार्च के महीने में अगर जिक्र करें तो सबसे ऊपर हरियाणा, सत्ता किसकी है? वहां पे सत्ता बीजेपी की है। दूसरे नंबर पे राजस्थान, जो सत्ता किसकी है? कांग्रेस की सत्ता है। यानी इस देश के भीतर कोई राजनीतिक सत्ता हो, अगर वो फेल हो चली है और उस फेल के इर्द गिर्द कतर उसके ताना बाना और सफलता के साथ देश के प्रधानमंत्री गढ़ रहे थे, और इस वक्त अगर वही फेल नजर आने लगे तो क्या स्थितियां ना, इतनी नाजुक हो चुकी है कि देश के भीतर इतना लोगों में निराशा है। मंत्री हो, नेता हो, पॉलिटिकल पार्टी हो, लोगों के भीतर गुस्सा और आक्रोश भरा हुआ है। ये जानते समझते हुए कि इन सब के बावजूद जगह जगह इस देश के भीतर, चाहे वो पेट्रोल पंप पे चले जाइए, चाहे किसी चौराहे पे खड़े हो जाइए, घर लौटिए तो टेलीविजन को शुरू कीजिए, मौका मिले तो सोशल मीडिया देख लीजिए, आपको एक ही चेहरा नजर हर जगह, हर हर पांच चेहरे के बाद एक चेहरा जो नजर आता है वो चे, पांच चेहरे के एवज में कहीं ज्यादा बड़ा होता है। ये पांच चेहरे इस देश के भीतर में जो एडवर्टाइजिंग सेक्टर के सबसे चमक वाले चेहरे हैं वह भी हो सकते हैं। इस देश में बॉलीवुड के नायक भी हो सकते हैं।
इस देश के भीतर में कोई प्रोडक्ट बेचने के लिए कोई कलाकार अगर खड़ा हो रहा हो, उस चेहरे को भी जोड़ लीजिए। अगर आपको लगता है कि कुछ मुख्यमंत्रियों द्वारा अलग अलग योजनाओं के ज़रिए जो प्रचार प्रसार किया जा रहा है, उन चेहरों को भी जोड़ लीजिए। उसके बाद उसके बाद जो आपके साथ आखिरी चेहरा, जो आखिरी चेहरा देश के प्रधान सेवक के नज़र आएगा, वो इस, वह स्क्रीन पर कहीं ज़्यादा है। हर चौक चौराहे पे उसकी मौजूद, मौजूदगी ज़्यादा है। फिर भी छवि धूमिल हो रही है। इस दौर में पहली बार ऐसा है कि इस देश में सिर्फ़ एक कांग्रेस के नेता राहुल गांधी ही लंदन पहुँचे और जिन्होंने जहाँ पर जो वक्तव्य दिए उसको लेकर सत्ता कटघरे में खड़ी हो गई। अगर आप प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह के काल में चले जाइए तो उस पीरियड्स में बीजेपी के छह नेता दुनिया भर में घूम रहे थे, जो चार लोग खास तौर पे दिल्ली में मौजूद थे। अगर आप पहले चले जाइएगा तो अटल बिहारी वाजपेयी के दौर में कांग्रेस के नेता वहाँ जाते ज़रूर थे, लेकिन ऐसा क्या हो गया कि एक अकेले राहुल गांधी ने लंदन में जाकर जो ज़िक्र किया, सत्ता अंदर से इस तरीके से हिल गई कि उसे लगा कि अब उसकी छवि धूमिल हो रही। मसला ये नहीं है, सबसे बड़ा मसला यह है कि सत्ता ने कहा कि हम जो अपने आप में कहेंगे वही सबसे मोटी और पक्की लकीर होगी, उसे आपको मानना पड़ेगा। पहली बात ये थी। दूसरी स्थिति थी, हम जो भी ऐलान करेंगे नीतिगत तरीके से यानी पॉलिसी के तहत, उसको आपको मानना पड़ेगा। जो इस देश में हो रहा है, जो बदलाव हो रहा है, वो बदलाव देखिए मत, जो हम कहेंगे उसे ही आप बताइए। और इसके लिए आप नीति आयोग की मौजूदगी है इस देश के भीतर, इसके भीतर कमीशन जो है, इकोनॉमिक कमीशन के तौर पे जो प्लानिंग कमीशन के हिस्से में जो काम हो रहा है वह भी है। और इन सब के साथ जो भी अलग-अलग आयोग अपने तौर पे काम कर रही है, सबको देखिए और उसी के महत्वपूर्ण स्थितियों में डाटा चुनिए। और डाटा भी हम खुद ही बताएँगे कि ये कितनी सफलता है और गवर्नेंस के तौर पे उसके तौर तरीके हम खुद ही बताएँगे, कौन मंत्री बन रहा है, कौन सा मंत्री जनता के बीच से निकला है और किस राज्यसभा के मार्फत आया, वो कितना सफल है, ये हम ही बताएँगे। इस देश के भीतर कॉरपोरेट के नेटवर्क के जरिए भारत की इकोनॉमी पांच ट्रिलियन कैसे होगी, यह यह भी हम ही बताएँगे। इस देश में एग्रीकल्चर को लेकर रिफॉर्म की जो मोटी लकीर हम खींच रहे हैं, यह भी हम ही बताएँगे। जो मनरेगा के घोटाला जो दस हजार करोड़ का कांग्रेस के दौर में हुआ था, इस दौर में तो वो शानदार तरीके से चल रहा, लेकिन आप वहाँ मत जाइए। यह मत देखिए कि हमने पैसा कितना कम कर दिया है। जो एवरेज दिन थे वो आधे से भी कम हो गए। इससे पहले चौवन दिन तक काम मिल जा रहा था, अब सत्ताईस दिन भी काम मिल पाना साल में मुश्किल हो चला है, लेकिन जो हम बताते हैं वही आप बताइए। और इस पूरी प्रक्रिया के भीतर जो चाहे वो मीडिया हो, चाहे वो ब्यूरोक्रेसी हो, यहाँ तक कि यूपीएससी के ज़रिए जो नियुक्ति होती है, हम उसे भी नहीं मानते। हम ही बताएँगे कि दरअसल प्रोफेशनलिज्म क्या होता है और प्रोफेशनल्स की ज़रूरत आईएएस के समानांतर कैसे होनी चाहिए, यह भी हम ही करेंगे। और इस पूरे ताने बाने के भीतर हो सकता है हमारी नज़र जजेस पे भी थी, हम उनकी भी नियुक्ति करना चाहते थे। ये अलग मसला है कि सुप्रीम कोर्ट के सामने आकर खड़ा हो गया, लेकिन बताना हम ही को था। अब अगर इन परिस्थितियों के भीतर अलग अलग समुदाय क्षेत्रों के भीतर हो सकता है कि दलित हो हो सकता है आदिवासी हो, वो हो सकता है मिडिल क्लास हो, वह हो सकता है डिग्रीधारी हो, वह हो सकता है कि इस देश के भीतर में अलग अलग फेडरल सिस्टम के तहत और केंद्र और राज्य के बीच समझौते जो होते हैं उसमें जो पैसा दिया जाता है वह भी हो सकता है। हमने तो यह बताया कि जीएसटी से कलेक्शन कितना बढ़ गया, इनकम टैक्स से कलेक्शन कितना बढ़ गया, लेकिन हमने यह नहीं बताया कि दरअसल टैक्स की मार लोगों पर कैसी पड़ी। लेकिन हमने यह भी नहीं बताया कि लोग जो भविष्य निधि का पैसा रखते थे उसका भी उपयोग हमने उस कॉरपोरेट सेक्टर के दिशा में कर दिया। जो कॉरपोरेट अपने नेटवर्क पर ध्यान देता है, उसकी नज़र अपने प्रॉफिट पे होती है। लेकिन हमने यह नहीं बताया कि इस देश के भीतर जो जमीनी हालत है किस रूप में विपन्नता की दिशा में ले गई और लोगों के सामने कौन सी मुश्किल हालात इस दौर में बनते चली गई, खड़े हो गए। हमने नहीं बताया। हमने जो बताया वो सफलता का पूरा एक प्रकाष्ठा थी, एक ऐसी प्रकाष्ठा जिसमें कोई भी अगर पिन चुभो दे तो मुश्किल हो जाएगी। और संयोग से मौजूदा वक्त में अडानी कांड के बाद जो परिस्थिति हुई, बीते दो से अढ़ाई महीनों में इस देश के भीतर जो स्थिति लाकर जो इस देश के सामने लाके खड़ा कर दी, वो जमीनी तौर पे अगर लोगों को परेशान कर रही है तो लोग सवाल पूछने को मजबूर हैं कि जनाब आप जो कहते थे उसके तो उलट की परिस्थिति है, तो फिर हमारी छवि बिगाड़ी जा रही है, तो फिर हमारे साथ खिलवाड़ किया जा रहा है, तो फिर हमारे साथ सत्ता में हमें कोई देखना नहीं चाहता, तो फिर मशक्कत करनी होगी वोटों की ध्रुवीकरण को लेकर, तो फिर वोटों को ध्रुवीकरण के लिए समाज के भीतर उस लकीर को खींचना होगा जिसके जरिए एक वोटर दूसरे वोट की निगाह में शक की दृष्टि को देखना शुरू कर दे। इसीलिए ध्यान दीजिए भारत की अर्थव्यवस्था पर, भारत के एजुकेशन इंफ्रास्ट्रक्चर पर, भारत के हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर पर, भारत के प्रोफेशनल सेक्टर पर।
उनसे जुड़े हुए इंटेलेक्चुअल प्रोसेस पर जो इस देश के भीतर क्यों नहीं टिक पा रहा। इन तमाम परिस्थितियों को जब आप एक साथ लेकर आएँगे तो आपको अगला सवाल आपके जहन में मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर पर जाएगा जो उत्पादन से जुड़े हुए। जब वह डाटा सामने आने लगा जो डराने वाला है, क्योंकि तुलना अगर दुनिया से हो रही है तो दुनिया के इंस्टीट्यूशन ने भी तो बतलाएँगे कि आपकी जीडीपी में क्या सेंध है। आप जो डाटा देते हैं उसमें अनऑर्गेनाइज सेक्टर का ज़िक्र क्यों नहीं है? और 92 परसेंट अगर असंगठित क्षेत्र के हिस्से की परिस्थितियों को जोड़ दिया जाए तो आपका जीडीपी का डाटा भी कहीं नीचे तो नहीं चला जाएगा। जो आप डाटा देते हैं उसके हिसाब से आपको विकसित हो जाना चाहिए था, लेकिन जो आपकी प्रति व्यक्ति आय कम हो गई, लोग अनाज पर जीने लगे, इस देश के भीतर में राशन कार्ड होना सबसे बड़ी बात होने लगी, इस देश के भीतर मनरेगा में काम मिल जाए, इसके जद्दोजहद गाँव दर गाँव दर बढ़ती चली गई, नौकरी पानों की होड़ में ऐसी होड़ मची कि आरएसएस से जुड़े लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा नौकरी मिल जाए, कम से कम उनके भीतर आक्रोश न पनपे, ऐसी स्थिति आके खड़ी हो गई। अगर इन परिस्थितियों के भीतर कोई भी एक ऐसा सवाल जो सत्ता को सीधे कटघरे में खड़ा कर रहा हो तो सत्ता की छवि धूमिल हो रही है, या फिर ये मैसेज है कि दरअसल हम तो ठीक हैं, हमारे तौर तरीके भी ठीक है, हमारा प्रचार पर भी खर्च किया गया भी ठीक है, लेकिन पहली बार इस तमाम बनती हुई इमारत को स्मारक में बदलने की कौन सोच रहा है? और शायद इसीलिए हमारी नज़र सेंट्रल विस्टा पे है, हमारी नज़र प्रधानमंत्री के उपयोग में आने वाले हवाई जहाज़ को लेकर है, हमारी पीएमओ पे होने वाली खर्चों पे है, हमारी सुरक्षा की दृष्टि से हो या फिर कारों के फ्लीट चलता हो, गवर्नेंस कैसे बढ़ती चली गई, उस पर खर्चा कितना बढ़ता चला गया। सुप्रीम कोर्ट का बजट 2014 के तुलना में दो गुना से ज़्यादा हो गया, चुनाव आयोग का बजट दोगुने से ज़्यादा हो गए। इस दौर में अगर संस्थान इस देश की सत्ता के लिए प्रचार का मॉडल थे और प्रोपेगेंडा को चलाने के लिए ज़मीन तैयार कर रहे थे, उनका बजट अगर देखिए और दूसरी तरफ़ इस देश में मिडिल क्लास हो, प्रोफेशनल लोग हो, आम जनता हो, सबको एक साथ जोड़ दीजिए और बनाइए कि नागरिकों की स्थिति क्या रही। अगर उनकी आर्थिक स्थिति 2014 की तुलना करते वक्त अगर आपके पास एक डाटा नया निकल कर आ जाए कि उनके आय के स्रोत कम हो गए, उनकी कमाई कम हो गई, बैंकों में जमा पैसा उनका जो घटती चली गई, बैंकों से लगातार आवाजाही जो पैसों की होती है वो ज़्यादा कॉस्टली होती चली गई और इस देश के बैंकों को बर्बाद ही नहीं किया गया। स्थिति पहली बार यह है कि प्राइवेट बैंक है वो सरकारी बैंकों की तुलना में कम से कम साठ फ़ीसदी उनकी तादाद कम है, लेकिन काम करने वाले लोग सरकारी बैंकों में घटते घटते आठ लाख से भी ज़्यादा कम हो गए, जिनकी संख्या 2014 में लगभग ग्यारह बारह लाख थी। इस देश के पीएसओ में जुड़े हुए कर्मचारी जो काम कर रहे थे, उनमें लगभग चार लाख लोगों की कमी आ गई। ये कौन सी परिस्थिति रची जा रही है जहाँ छवि का ज़िक्र हो रहा है? ये कौन सी परिस्थिति रची जा रही है जहाँ पे विपक्ष, हर विपक्ष दल चोर है, इस बात का ज़िक्र खुले तौर पे हो रहा है। ये कौन सी स्थिति है जिसपे छवि को नुकसान पहुँचाने के लिए देश के सीमाओं को भी लांघते हुए बताया जा रहा है? आखिर के, आखिरी के तीन बातें जो भारत की राजनीति को बदल सकती है, जो मौजूदा वक्त में सत्ता करने की स्थिति में नहीं है, और ढाई सौ से ज़्यादा योजनाओं को लेकर जो प्रचार प्रसार खर्च किया गया लगभग दस हज़ार करोड़ का, उसकी ज़िम्मेदारी कौन लेगा जब उनका रिज़ल्ट नहीं निकल पाया? रिज़ल्ट नहीं निकलने का मतलब है कि वो तीस परसेंट भी पूरा नहीं कर पाया, फेल हो गए। दूसरी बात, इस दौर में जो पैसा ट्रांसफ़र हुआ कॉरपोरेट के पास, और कॉरपोरेट ने जो पैसा पॉलिटिकल पार्टी को चलाने के लिए, चुनाव जीतने के लिए दिया, उसकी संख्या अगर बीते 20 वर्ष की राजनीति से कहीं ज़्यादा है, उतना कभी फंडिंग नहीं हुई, तो यह पैसा कौन दे रहा था, कहाँ से आ रहा था? या ये साइकिल तो नहीं चल रही थी जो सत्ता उन्हें पैसा देगी वह सत्ता को पैसा रिटर्न करेंगे। और तीसरी बात, पहली बार जनता के भीतर सवाल है, मजबूरी और मुश्किल ये है कि विपक्ष नहीं, जनता ही विपक्ष के तौर पे खड़ी है। अगर हो चली है तो राजनीतिक जो विपक्षी दल है उनकी मजबूरी है कि उन भावनाओं के साथ चलें, अन्यथा वह कभी भी किसी भी रूप में खड़े नहीं हो पाएँगे। पहली बार जनता के भीतर एक धड़कन महसूस की जा रही है। ये सवाल विपक्षी राजनीतिक दलों को खड़ा कर दे तो बड़ी बात होगी, क्योंकि सत्ता इस दौर में लड़खड़ा रही है और उसकी जुबान अपनी छवि को सुधारने में लगी हुई है। और इसी बात का डर उसका है कि जो इस छवि ढहढहा कर गिर गई तो बचेगा क्या सिवाय अंधेरे की। बहुत बहुत शुक्रिया। जय हिंद।